नमस्कार दोस्तों, perfect health में एक बार फिर आपका स्वागत है। आज मैं आपको एक बहुत ही हेल्दी और टेस्टी रेसिपी के बारे में बताने जा रही हूँ। वह है quinoa cutlet. Quinoa एक सुपर ग्रेन है जिसमें प्रोटीन और फाइबर भरपूर मात्रा में पाया जाता है। quinoa एक कंप्लीट प्रोटीन होता है जिसके Weight loss सहित अनेक हेल्थ बेनिफिट्स हैं। अगर आप quinoa के सभी हेल्थ बेनिफिट्स के बारे में जानना चाहते हैं तो आप हमारा quinoa हेल्थ बेनिफिट्स का वीडियो देख सकते हैं। इस वीडियो की लिंक आपको आई बटन पर या फिर इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आइए देखते हैं कि quinoa cutlet कैसे बनता है। सबसे पहले हम एक कटोरी quinoa को अच्छे से दो तीन बार धो लेंगे। ऐसा इसलिए करना है कि quinoa में सेपोनिन नाम का कंपाउंड होता है, जिससे कई लोगों को एलर्जी हो सकती है। अगर आप इसे दो तीन बार अच्छे से धो लेते हैं तो फिर किसी भी तरह की कोई समस्या नहीं होगी। मैंने गैस पर कढ़ाई रख दी है। अब इसमें मैंने एक कटोरी धुला हुआ quinoa डाला है। अब मैं इसमें चार कटोरी पानी डालूँगी। अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल देते हैं। जब पानी अच्छे से उबलने लगे तब गैस की फ्लेम को कम कर दें। अब ढक्कन लगा देती हूँ ताकि यह अच्छे से पक जाए। जब तक यह quinoa पक रहा है तब तक हमने जितना quinoa लिया था उतना ही बेसन लेंगे, यानी एक कटोरी। अब इसे अच्छे से सेक लेंगे। बेसन को तब तक सेकना है जब तक इससे अच्छे से खुशबू आने लगे, और इस बात का भी ख्याल रखना है कि बेसन जले ना। इसे बराबर से चलाते रहें। मैंने गैस की फ्लेम को तेज़ ही रखा है। मैंने इसे चार से पाँच मिनट तक सेका है। यह बेसन अच्छे से सिक गया है। अब हम कटलेट की आगे तैयारी कर लेते हैं। अब हमें मीडियम साइज़ की आधी लौकी लेना है। अब इसे अच्छे से छील लेंगे। इसके बाद इसे घिस लेना है। चलिए देखते हैं कि quinoa पका है या नहीं। यह quinoa पक चुका है। मैंने गैस को बंद कर दिया है। अब मैंने गैस पर फ्राई पैन रख दिया है। इसमें हम एक चम्मच तेल डाल लेंगे। तेल को गर्म होने देंगे। देखिए तेल गर्म हो गया है। अब इसमें एक चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरे को अच्छे से लाल होने देंगे।
अब हम इसमें एक छोटा चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट और एक हरी मिर्च डाल देंगे। इसे अच्छे से सेक लेना है और बराबर से चलाते रहेंगे। अब हम इसमें दो मीडियम साइज़ के प्याज डाल देंगे। अब इसे थोड़ा लाल होने तक पका लेते हैं। अब इसमें एक बड़ी साइज़ की शिमला मिर्च, एक बड़ी साइज़ की गाजर, घिसी हुई लौकी मिला देंगे। अब इसे हम चार से पाँच मिनट पकने देंगे। अगर आपके पास मटर हो तो वह भी इसमें डाल सकते हैं। पाँच मिनट हो चुके हैं, देखिए यह पक चुका है। अब इसमें मसाले ऐड करेंगे। स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच गरम मसाला, एक चम्मच लाल मिर्च और एक चम्मच हल्दी पाउडर। मसाले आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। देखिए हमारा मसाला बनकर तैयार है। अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब जो मसाला तैयार किया था उसे quinoa में मिक्स कर लेंगे और हमने जो बेसन सेका था इसे भी quinoa में मिक्स कर लेंगे। अब इसे अच्छे से मिलाकर डो तैयार कर लेंगे, जिससे हमारे कटलेट अच्छे से बन जाएं। अब इसमें हरा धनिया डाल लेंगे। इस डो पर ऊपर से थोड़ा तेल लगा देंगे। देखिए हमारा डो तैयार हो गया है। अब हम इसे छोटे-छोटे कटलेट शेप देकर तैयार कर लेंगे। फ्राई पैन में थोड़ा सा तेल लगा देते हैं। तेल गर्म होने पर कटलेट फ्राई पैन में रखते जाएंगे। ये कटलेट बड़े ही टेस्टी लगते हैं। इसमें अगर आप कोई अपनी पसंद की सब्ज़ी और भी ऐड करना चाहें तो इसे बारीक काट कर मसाले के साथ पका कर कटलेट में डाल सकते हैं। कटलेट आपको पलटने में दिक्कत आए तो आप दो स्पून का भी यूज़ कर सकते हैं। हमने इस कटलेट में सभी हेल्दी चीज़ का यूज़ किया है। आप इसे एक बार ज़रूर बनाइए और बताइएगा कि आपको कैसी लगी। अगर आपको यह वीडियो पसंद आ रहा है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा।
quinoa में लगभग 15 परसेंट प्रोटीन और 10 परसेंट फाइबर होता है। प्रोटीन और फाइबर दोनों ही आपके भूख के स्तर को कम करते हैं। इस कारण quinoa Weight loss के लिए आइडियल फूड है। जो लोग वेट कम करना चाहते हैं उन्हें quinoa का सेवन हमेशा करना चाहिए। quinoa एक कंप्लीट प्रोटीन फूड है। प्लांट बेस्ड प्रोटीन में सोयाबीन के अलावा सिर्फ quinoa ऐसा फूड है जो कंप्लीट प्रोटीन होता है। यदि आप कंप्लीट और इनकम्प्लीट प्रोटीन के बीच में फ़र्क जानना चाहते हैं तो उस पर भी हमने अलग से वीडियो बनाया हुआ है, आप उसे देख सकते हैं। उस वीडियो की लिंक भी आपको आई बटन पर या इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। Thank you.